नमस्ते, मैं हूँ CA Kriti Agarwal from Dhar, Madhya Pradesh. FinTax junction में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इनकम टैक्स में डेढ़ लाख के इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपके पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। पहला ऑप्शन होता है LIFE INSURANCE PREMIUM या LIC का पेमेंट का। सेकंड ऑप्शन होता है बच्चों की स्कूल फीस के पेमेंट का। नेक्स्ट ऑप्शन होता है हाउसिंग लोन में प्रिंसिपल अमाउंट का रीपेमेंट का। मतलब अगर आपकी ईएमआई में principal component during the year आप जितना भी रीपे कर रहे हैं उसका पूरा क्लेम आप 80C सेक्शन में ले सकते हैं। इसी के साथ आप अपने रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी पर किसी प्रकार की स्टैम्प ड्यूटी या registration fees during the year pay करते हैं तो उसका डिडक्शन भी ले सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन होता है ELSS का, यानी कि इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम। ये TAX SAVING म्यूचुअल फंड्स होते हैं जिनका तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है। नेक्स्ट ऑप्शन होता है TAX SAVING FD. कोई भी इंडियन रेसिडेंट बैंक या पोस्ट ऑफिस में TAX SAVING FD ओपन करवा सकता है जिसका लॉक इन पाँच साल का होता है। इससे मिलने वाला इंटरेस्ट पूरी तरह से टैक्सेबल होता है। अगला ऑप्शन होता है PPF यानी कि PUBLIC PROVIDENT FUND, जिसमें आप मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए जमा करवा सकते हैं और इसका लॉक इन पंद्रह साल का होता है। इससे मिलने वाला इंटरेस्ट पूरी तरह से टैक्स फ्री होता है। इस टॉपिक पर हम एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं जिसके लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में है। नेक्स्ट ऑप्शन होता है EPF यानी कि EMPLOYEE PROVIDENT FUND. ये ऑप्शन सिर्फ सैलरीड एम्प्लॉय के पास होता है जिनकी बेसिक सैलरी पंद्रह हज़ार से ज़्यादा होती है। नेक्स्ट ऑप्शन होता है NPS यानी कि NATIONAL PENSION SYSTEM का। ये एक पेंशन स्कीम है जिसमें आप डेढ़ लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और पंद्रह साल के बाद ही स्पेशल कंडीशंस पर पार्शियल विड्रॉल करते हैं। इससे मिलने वाला इंटरेस्ट भी पूरी तरह से टैक्स फ्री होता है। नेक्स्ट ऑप्शन होता है ULIP यानी कि UNIT LINKED INSURANCE PLAN. ULIP investment और इंश्योरेंस का मिक्स प्रोडक्ट होते हैं और इंटरेस्ट रेट और रिटर्न इस प्रोडक्ट में चेंज होते रहते हैं क्योंकि ये प्रोडक्ट स्टॉक मार्केट से रिलेटेड होता है। लास्ट ऑप्शन है Sukanya Samriddhi Yojana. इस स्कीम में पेरेंट्स अपनी बेटी की उम्र 10 साल होने से पहले एक अकाउंट ओपन करवा सकते हैं Sukanya Samriddhi Yojana का। इस अकाउंट में से पैसा बेटी की एज 18 साल होने के बाद ही विड्रॉ कर सकते हैं। इस पर 8.5% के रेट से इंटरेस्ट मिलता है और ये ऑप्शन भी पूरी तरह से टैक्स फ्री होता है। एक चीज़ पर ध्यान दें कि डेढ़ लाख की ये लिमिट सभी ऑप्शंस में की गई इन्वेस्टमेंट को मिलाकर कैलकुलेट की जाती है। इन सभी ऑप्शंस में की गई इन्वेस्टमेंट का टोटल डेढ़ लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
मतलब अगर आपकी इन सभी ऑप्शंस में इन्वेस्टमेंट डेढ़ लाख से ज़्यादा होती है, तब भी मैक्सिमम डिडक्शन आप डेढ़ लाख रुपए का ही क्लेम कर पाएंगे। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। आप हमसे Facebook और Instagram से भी कनेक्ट कर सकते हैं। Thank you.